Hello divine souls, welcome and welcome back to my channel. मैं हूं आप लोगों की tarot reader and astrologer Aditi Bharati. आज मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए NEW MOON के लिए जो गाइडेंस है वो निकालने वाली हूँ और साथ में 12-12 पोर्टल के लिए भी गाइडेंस मैं यहाँ पर पिक करने वाली हूँ। आज का दिन बहुत ही स्पेशल है और देखेंगे कि ये जो आज का दिन है, स्पेशल डे है, इसमें डिवाइन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। क्या है मैसेज आप लोगों के लिए, क्या है गाइडेंस इस वक्त में आप लोगों के लिए। You and your loved ones are safe. तो यहाँ पर ना आप लोगों में हो सकता है किसी तरीके की इनसिक्योरिटी है। यहाँ पर अगर आप रिलेशनशिप में हो कोई और डिस्टेंस है तो आप इनसिक्योर हो रहे हो कि क्या ये जो रिलेशनशिप है ऐसे ऑब्स्टिकल या टफ सिचुएशन में आगे जा सकती है, या अगर आपके लव्ड वंस किसी स्ट्रगल में है, प्रॉब्लम में है, तो उनको लेकर आप बहुत ज़्यादा वॉरिड हो, उनके बिना आपका क्या होगा, क्या वो लोग ठीक हो जाएंगे, ऐसी थिंकिंग आपके माइंड में आ रही है। मतलब थोड़ा नेगेटिव एनर्जी यहाँ पर हो सकता है आप में है इस टाइम में, तो उसको रिलीज़ करें। ओके, आपको कहा जा रहा है कि आपके और आपके लव्ड वंस यहाँ पर सेफ है और बहुत जल्द आपको इसका जो रिज़ल्ट है, जो भी आपके लाइफ के करंट सिचुएशन है उसमें चेंजेस दिखेगी। समहाउ मुझे यहाँ पर फील हो रहा है ना, आप पास्ट के कुछ दिनों की एनर्जी में भी मैंने नोटिस की है, हो सकता है आप लोगों की फैमिली में किसी की हेल्थ इश्यूज है, फैमिली में कोई यहाँ पर बीमार है, ओके, या सडन किसी की लॉस आपने फेस की है, तो इस वजह से हो सकता है कि आप थोड़ा वरिड हो बाकी की जो फैमिली मेम्बर्स है उनको लेकर। ओके, और आपको कहा जा रहा है अगर कोई यहाँ पर बीमारी है या कोई ऐसे टफ टाइम आपके फैमिली वाले झेल रहे हैं ना, तो बहुत जल्द इसका जो कंक्लूजन है आपके सामने होगी। आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस टफ टाइम से कैसे आप बाहर आ सकते हो उसका कंक्लूजन, उसका सोल्यूशन आपको मिलेगी। ओके, और अगर कोई यहाँ पर आप आंसर को फाइंड करने की कोशिश कर रहे हो तो वो आंसर भी आपके पास आ रही है, आपकी कन्फ्यूजन दूर होगी। Your hard work is paying off. आपका जो हार्ड वर्क है वो पे ऑफ होगा। Okay, a win win outcome is focused. तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है आप लोग ना किसी रिजल्ट का वेट कर रहे हो, जैसे कोई केस हो रहा हो, मुकदमा कोई चल रहा हो, फैमिली वालों के साथ कोई यहाँ पर कन्फ्लिक्ट अगर हुई है और आप लोग कंफ्यूज्ड होगी आगे क्या हो सकता है, तो आउटकम यहाँ पर विन विन होगा। विन विन आउटकम का मतलब आपका और सामने वाला पर्सन दोनों का ही मन यहाँ पर रहेगा, दोनों का ही विश यहाँ पर फुलफिल होगी। एक ऐसा आउटकम निकलेगा या एक ऐसा सोल्यूशन निकलेगा जो बोथ साइड के लिए ही सही है, जो बोथ साइड को ही खुश करने वाली है। एक तरफा आपके लिए भी नहीं है, सामने वाला पर्सन की तरफ भी नहीं है। ओके, तो ऐसा कोई आउटकम, ऐसा कोई रिजल्ट आपको मिलने वाली है जहाँ पर सबके लिए अच्छा होगा, सबके लिए जो सही होगी और सब लोग जिससे खुश होंगे। ओके, और आपका जो Manifestation है, आपने जो पेशेंस दिखाई है, जो हार्डवर्क की है, उसका रिजल्ट आपको मिलेगा। ओके, इतने दिनों तक जो आपने सफरिंग देखी है उसके बाद एक कंक्लूजन तक पहुंचेंगे, एक रिजल्ट आपको मिलेगा और आपको ऐसा फील होगा कि यस, जो मैंने एफर्ट दी है, जो मैंने हार्डवर्क किया है, उसका रिजल्ट मुझे एकदम सही मिल गया है। ओके, ऐसे आप फील करने वाले हो। बैलेंस स्पिरिचुअलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी, आपको बैलेंस फाइंड करने की ज़रूरत है। हो सकता है कि आप प्रैक्टिकल लाइफ में इतना ज़्यादा बिजी हो, 3D life के जो पैटर्न है इसमें आप इतना ज़्यादा स्टक हो, आप अपनी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करने के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे हो। तो आपको कहा जा रहा है इसमें थोड़ा आप बैलेंस फाइंड करने की कोशिश करें। ये टाइम में आपको अपने स्पिरिचुअल जर्नी में भी फोकस करना है, उसमें भी टाइम देना है। ओके, और अगर आप बहुत ज़्यादा अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में फोकस कर रहे हो, अपने स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करने में टाइम ज़्यादा दे रहे हो और उसी को लेकर आप दिन रात चल रहे हो, वैसे ही वीडियोस देखना, वैसे ही बातें सुनना, वही कुछ करते जाना और अपनी डेली जो शेड्यूल वर्क है उसको अगर आप इग्नोर कर रहे हो तो ये ना करें। टाइम जिसके लिए जो है उस टाइम पे वो करें, अपनी लाइफ में बैलेंस लेकर आए, थोड़ा टाइम को मैनेज करने की कोशिश करें। ओके, चलिए Tarot से मैं एक कार्ड आप लोगों के लिए देखना चाहूँगी, क्या है आप लोगों के लिए गाइडेंस। देखिए वही मैसेज है, यहाँ पर एक टफ टाइम एंड हो रही है, कंक्लूजन आ रही है, सफरिंग्स यहाँ पर एंड होगी, हार्ड वर्क आपका पे ऑफ होगा और आउटकम जो होगा ना वो यहाँ पर पॉजिटिव ही होने वाली है, आपकी लाइफ में एक न्यू बिगिनिंग लेकर आएगी। तो जो कुछ भी पास्ट में हुआ है ना, जो कुछ भी पास्ट में अपने सफरिंग देखी है उसको यहाँ पर रिलीज़ करें। जो गुड टाइम्स आ रही है उसके लिए ख़ुद को प्रिपेयर रखें, चीज़ें आपकी फॉर्म में चेंज होने वाली है। आपके लिए गाइडेंस यही है कि इसको ओपनली रिसीव करें, डाउट मत करें। फ्रस्ट्रेटेड या नेगेटिव एनर्जी अगर आप में है उससे बाहर आइए। ओके, क्योंकि पॉजिटिव चीज़ें आपकी लाइफ में आने वाली है।
इस 12-12 पोर्टल और साथ में इस NEW MOON की एनर्जी के साथ आपकी लाइफ में चीज़ें बैलेंस हो रही है और साथ में यहाँ पर एक टफ पीरियड भी ख़त्म हो रहा है, एक स्ट्रगल वाली टाइम भी ख़त्म हो रही है। एंडिंग्स यहाँ पर आप देख पाएंगे और चीज़ें बेटरमेंट की तरफ आगे बढ़ने वाली है। ओके, तो यही है आप लोगों के लिए मैसेज एंड गाइडेंस। अगर आपको इससे कोई क्लैरिटी मिली है तो मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा।